पहले दिखा देता हूं आपको एशिया किस तरह से बिहेव कर रहा है। कल सुबह तो खैर एशिया बहुत मिला जुला था, आज भी हांगकांग और शंघाई मतलब बेसिकली चाइना रिलेटेड मार्केट जो है वो ठंडे, बाकी सब जगह बढ़िया बाइंग है। 1/4 से लेकर 1.5% के बीच मजबूत एशिया, और उसके पीछे की वजह है बढ़िया सा यूएस का फिर से हैंडओवर। जब हम कल 3:30 बजे बंद हो रहे थे उस समय यूएस के फ्यूचर्स एकदम फ्लैट थे, पर एक्चुअल सेशन की तेजी आपकी स्क्रीन पर आएगी ना। पहले यूएस की तेजी दिखाइए, आधे से 1.25% के बीच तीनों बेंचमार्क कल एक्चुअल सेशन में मजबूत थे, तो फ्लैट थे, हम डाइजेस्ट करके गए थे, अच्छी तेजी बनी और आज सुबह के फ्यूचर्स फ्लैट है, तो हैंडओवर बढ़िया है। एशिया रिस्पॉन्ड कर रहा है, हम फिर उस लिहाज से बड़ी सधी हुई शुरुआत करने के मूड में, उस तरह से रिजॉइस नहीं कर रहे, पर फिर भी हैंडओवर कैसा, यूएस से किस तरह के संकेत, ग्लोबल कैसा मूड, सब समझ लिया जाए। नीरज जी गुड मॉर्निंग, क्या क्या है रडार पे, कैसा मूड है?
देखिए, मूड तो बहुत ही सुपर बुलिश है और यूएस मार्केट में और खासतौर पर इंडिया के लिए आप देखें तो क्रूड भी बहुत एक बढ़िया सेटअप बना रहा है। बहुत शानदार तेज़ी कल की हुई। तीनों इंडाइसेस आप इवन चारों आप देखें, रसल को भी देखें तो वो भी बढ़िया बन गया है। अब केवल 1% S&P रह गया अपने लाइफ हाई से। वो चार्ट दिखाइए, कल डेज हाई पे जाके बंद हुआ है। हालांकि बहुत ज़्यादा वॉल्यूम नहीं था कल, लेकिन फिर भी बहुत बढ़िया तेज़ी बनी। कारण वही जो अभी अनुज बता रहे थे कि अब इतना होप हो गया कि कब कट होगा ये क्वेश्चन नहीं है, कितना कट होगा ये बताओ आप। 25 बेसिस पॉइंट होगा, 50 बेसिस पॉइंट होगा, साल भर में कितना होगा, इस पर लोग बेट कर रहे हैं। तो कुछ लोगों को लगता है कि कम से कम 75 बेसिस पॉइंट इस साल होना चाहिए कट, कुछ लोग कहते हैं नहीं 1% भी हो सकता है। इस पर डिस्कशन चल रहा है और जैक्सन होल वाली मीटिंग से अंदाज़ा थोड़ा थोड़ा लग जाएगा कि फेड चेयरमैन का मूड क्या है। तो मार्केट उसको डिस्काउंटिंग दे रहा है और बढ़िया तेज़ी बन रही है। बॉन्ड यील्ड नीचे गिर रही है, उसको भी लग रहा है कि आने वाला है रेट कट। गोल्ड बढ़ रहा है, गोल्ड से ही आप अंदाज़ा लगाएं तो वो भी अंदाज़ा लगा रहा है कि रेट कट होगा, डॉलर वीक होगा, तो गोल्ड में बहुत तेज़ी है, मेटल्स में तेज़ी आने की संभावना है। तो सेटअप मेरे हिसाब से बहुत पॉजिटिव है। इंडिया के लिए और पॉजिटिव है कि क्रूड भी नीचे आ रहा है और क्रूड नीचे आने के पीछे यह है कि हमास और इसराइल के बीच समझौता होने की पूरी संभावना बन रही है। एंटनी ब्लिंकन वहाँ पहुँच गए, यूएस के फॉरेन मिनिस्टर, उन्होंने धमकी दी कि लास्ट चांस है, आप लोग समझौता करिए, ख़त्म करिए जो पिछले 6-8 महीने से चल रहा है। तो वहाँ से क्रूड पे भी एक दबाव बना, डिमांड भी उतनी चली। तो मैं कह रहा हूँ पूरा सेटअप बहुत ही बढ़िया बना हुआ है और इसमें किसी भी बाज़ार को है तेज़ी की तरफ देखना चाहिए। तो नेट नेट ये है कि बहुत सॉलिड है और इस हफ्ते कोई बहुत ऐसा डेटा नहीं आने वाला जिससे मार्केट चिंता करे।
बस अच्छी कमेंट्री आएगी, वो भी खैर इस हफ्ते नहीं आएगी, हमारे लिए टेक्निकली मंडे के लिए।
बस इस हफ्ते में फ्राइडे को आएगी तो हमको मंडे को, हम नेक्स्ट वीक उस पर रिएक्ट करेंगे, तो मंडे संडे फ्राइडे नाइट को हमको पता चलेगी।
<laughs>
हाँ, ये है कि अगले से अगले हफ्ते में फिर वो मंथली डेटा आने लगेंगे, जो जॉब डेटा मंथली रिपोर्ट, ये सब। लेकिन अभी उसमें समय है, अभी तो ये वाला हफ्ता बढ़िया चलना चाहिए।
नीरज जी ने एक चीज़ मिस कर गए वैसे नीरज जी ग्लोबल क्यूज़ में।
क्या?
डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर एलन मस्क चाहें तो हम उनको मिनिस्ट्री में ले लेंगे। अभी अभी एलन मस्क ने ट्वीट किया है, I am willing to serve, Elon,
हाँ <laughs> okay.
I am willing to serve बोल दिया।
I am willing to serve, उन्होंने बोला है। तो अगर अब मतलब ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ हो रही है, ये डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि उन्होंने कहा कि बहुत मतलब काफ़ी तारीफ़ की थी उन्होंने, कुछ देर में तो थोड़ा ग्राफिक बनाने की कोशिश करेंगे, कुछ तारीफ़ की थी उन्होंने, और अब एलन मस्क कह रहे हैं I am willing to serve department of government efficiency. एक मतलब बहुत इंटरेस्टिंग है, उसकी उनकी ट्वीट देखिएगा आप, वो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि वो ट्वीट दिखा दें एक बार, वो जो एलन मस्क ने
ये जो
हाँ
ट्वीट किया है, तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग, इन्होंने न्योता दिया और सामने से वो बोल रहे हैं कि हाँ I am ready.
हाँ, तो हाथ एक्सेप्ट कर लिया गया।
लास्ट वीक के ट्विटर स्पेस <laughs> का असर
हाँ हाँ
हाँ, उसके असर है।
है
हाँ
नहीं, वो तो खैर बहुत टाइम से इनका माउथपीस बन गए थे।
बहुत बहुत समय से।
खैर टबर की सेकंड प्लेट एक बार दिखा देता हूं। ग्लोब का हैंडओवर बहुत बढ़िया है, इक्विटीज का कोई इशू नहीं है। दूसरी तरफ कच्चा तेल वगैरह और नरम पड़ रहे हैं, वो भी हमारे लिए अच्छे समीकरण सब अच्छे हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देखिए क्रूड कहां से कहां कूल ऑफ होके खड़ा हुआ है। क्रूड के कूल ऑफ में ना सिर्फ मिडल ईस्ट बल्कि चाइना से ठंडी डिमांड। चाइना का अभी सुबह आया हुआ है जुलाई का अनएम्प्लॉयमेंट 17% पे, और पीपल्स बैंक ऑफ चाइना ने दरों में कोई छेड़छाड़ भी नहीं करा। इसीलिए एशिया में सिर्फ शंघाई और हांगकांग जो है आपको दबाव में नजर आ रहे हैं या लाल में दिख रहे हैं, बाकी पूरा एशिया बढ़िया हरे में है। लेकिन अब सेटअप समझ लिया जाए, ये तो ग्लोब का हैंडओवर हो गया, हमारे अपने इंटरनल्स क्या कह रहे हैं उस पे आते हैं, उसके बाद फिर आज की इंडेक्सेस की अप्रोच पे। सेटअप कैसा लग रहा है?
बिल्कुल, सेटअप पे आते हैं और सेटअप आज का सेटअप अच्छा है एक्चुअली, क्योंकि आज थोड़ी सी सेलिंग आ गई है इंडेक्स फ्यूचर्स में और स्टॉक फ्यूचर्स में, तो वो मुझे हमेशा अच्छा लगता है जब भी थोड़ी सेलिंग आ जाए। खैर FIIs ने इंडेक्स नॉर्मल कैश मार्केट में 2600 करोड़ सेल किया, DIIs ने बाई किया 1800 करोड़, तो वो हमारा एज it is है, कोई इसमें खास दिक्कत है नहीं। और आपके बार्स आएंगे आपकी स्क्रीन पर यहाँ पे कुछ ही देर में, तो वो भी ठीक ठाक है। और जहाँ तक इंडेक्स फ्यूचर्स की बात है, करीब 300 करोड़ इंडेक्स फ्यूचर्स में बेचा FIIs ने और 214 करोड़ के करीब स्टॉक फ्यूचर्स में बेचा। विद इन इंडेक्स फ्यूचर्स 114 करोड़ बैंक निफ्टी में बेचा और 225 करोड़ के करीब निफ्टी फ्यूचर्स में बेचा। तो बेसिकली सिस्टम में वापस अब थोड़े से शॉर्ट्स आए, ज़्यादा नहीं आए, थोड़े से शॉर्ट्स आए, लेकिन ज़्यादा की ज़रूरत भी नहीं है, थोड़े शॉर्ट्स भी काफ़ी हैं मार्केट को कवरिंग कराने के लिए। और इंडेक्स फ्यूचर्स का ट्रेंड आएगा आपकी स्क्रीन पर। एक दिन की बड़ी बाइंग के बाद अब वापस हम थोड़े से सेल पे आ गए, 304 करोड़ की सेलिंग हो गई यहाँ पर। लॉन्ग कटे यहाँ पर 4300 के करीब, तो थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग भी थी यहाँ पर। शॉर्ट्स ऐड हुए हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन 250 के करीब शॉर्ट्स ऐड हुए हैं। और लॉन्ग शॉर्ट जो था वो अब वापस 50 के नीचे आ गया, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन 49.97% टेक्निकली कहने को हम नेट शॉर्ट है मार्केट में, वैसे तो इवन स्टीवन है, लेकिन मामला इस समय मतलब वो किसी भी तरफ पलट सकता है, वो उस तरीके का मामला है। 50-50 net long net short. Index option का जो आंकड़ा है ना वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है FIS का। कल इन्होंने क्या किया है, कॉल लॉन्ग कॉल शॉर्ट गलत बना है, उसको ठीक करें। कॉल शॉर्ट 0.24 है, वो 2.4 नहीं है, तो कॉल लॉन्ग 0.41 लाख है, कॉल शॉर्ट 0.24 है, पुट लॉन्ग -0.25 और पुट शॉर्ट 0.24। तो ये आंकड़ा जो है ना ये अच्छा है, ये एक तरीके से आपको बता रहा है कि सिस्टम में पुट्स अभी भी लिखे जा रहे हैं, जबकि मार्केट फ्लैट था तब भी पुट्स काफ़ी लिखे गए हैं सिस्टम में और कॉल्स खरीदी जा रही हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ है मार्केट के लिए। इंडिया विक्स 1.46% नीचे आया, पुट कॉल रेशियो 1.17 वर्सेस 1.31, तो जो सेटअप कंप्लीटली ओवरबॉट हो गया था अब वो उतना ओवरबॉट नहीं रहा, तो इसके लिए मैं सेटअप को पॉजिटिव लेकर चल रहा हूँ। बैन के जो मामला है वो बस थोड़ा दिक्कत वाला है, 19 स्टॉक्स बैन में हो गए हैं अब, क्योंकि कल 3 ऐड हो गए, बिरला सॉफ्ट, बलरामपुर चीनी, हिंदुस्तान कॉपर और बैन से बाहर हुआ बायोकॉन। तो ये एक्चुअली वो 2.4 लाख सही था, वो 0.24 नहीं था। कॉल्स कल काफ़ी बिकी हैं सिस्टम में, 2.4 लाख कॉल शॉर्ट हुई हैं, तो वो आंकड़ा सही था। तो आज थोड़ा सा शॉर्ट कवरिंग के चांसेस हैं।
चलिए, समीकरण फिर बढ़िया है जब ग्लोब सपोर्टिव है और डेटा कह रहा है कि शायद कवरिंग के चांसेस हैं, मंदी के सौदे कटने से भारतीय बाजारों को शायद तूल मिलता हुआ नजर आए। ऐसे में कल की स्ट्रैटेजी एकदम, एक तो हमारे स्टॉप लॉसेस जस के तस बने रहे, लॉन्ग्स कैरी करने की बात थी, कॉन्फिडेंस था मार्केट्स में, कॉन्फिडेंस बना हुआ है 24,800 का, इवेंचुअली नए हाइस का, वो रह रहे के कितनी बार बातचीत भी हुई है। तो पहले अब निफ्टी का अप्रोच, जब सारे तो उस लिहाज से आप लोग इनकी ग्लोब की कमेंट्री, आपकी ऑप्टिमिस्टिक कमेंट्री सेटअप को लेकर ये सब कह रही है कि उस लिहाज से काफी सदी शुरुआत है, ऐसी शुरुआत हुई तो लैच ऑन करना है निफ्टी को, नहीं करना है?
100% करना है, मैं तो ये कहूँगा। देखिए मार्केट में क्या होगा, आप एक अप्रोच लेंगे, उसमें आप एक ट्रेड लेंगे और एक स्टॉप लॉस लगाएंगे, लग गया तो लग गया, बात खत्म। ये कहते हैं ना, you miss 100% of the shots that you don't take, तो वो वाली बात है। मतलब शॉट तो आपको लेना पड़ेगा ना मार्केट में। तो इसके लिए मेरी अप्रोच ये रहेगी, पहले तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल डिस्कस कर लेते हैं। 24,500 से 24,550 कल का लो और ऑप्शन का बेस, ये आपका जो फर्स्ट सपोर्ट है, बहुत ज़्यादा नीचे नहीं है ये। और बड़ा सपोर्ट आपका 24,390 से 24,425, इस जोन की आप अहमियत समझिए। यहाँ पर 3 मूविंग एवरेजेस हैं, 5, 10 और 20, 3 मूविंग एवरेजेस यहाँ पर इस 25 से 35 पॉइंट के जोन में है, तो इसके लिए ये सपोर्ट बहुत स्ट्रॉन्ग है। अच्छा, अब जो कल लॉन्ग कैरी कर रहे होंगे वो क्या करें, वो एक स्टॉप लॉस लगा लें 24,500 का सिस्टम में, उसके साथ लॉन्ग बने रहें। रेजिस्टेंस कहाँ मिलेगी, 24,625 से 24,700 कल का हाई और ऑप्शन का जोन, यहाँ पर आपको पहली रेजिस्टेंस मिलेगी। और बड़ा रेजिस्टेंस कहाँ मिलेगा आपको, 24,800 से 24,850 चार्ट के हिसाब से। तो ये आपके लिए एक रेजिस्टेंस और सपोर्ट हो गए। अगर बड़ा गैप अप नहीं मिला आपको तो खुलते ही खरीदें। 20-30 पॉइंट का गैप अप मिल रहा है तो खुलते ही खरीदें, और ऐड करने का जोन होगा 24,450 से 24,550 का। ये आपके लिए एक अच्छी ट्रेड हो जाएगी। और एक टाइट स्टॉप लॉस रखें फ्रेश ट्रेड्स के लिए 24,390 का, सारे मूविंग एवरेजेस का क्लस्टर जहाँ पर है उसका लोअर एंड 24,390। मुझे नहीं लगता कि वो लगेगा, लग गया तो बैड लक, लेकिन ट्रेड यही है सिस्टम में। अभी के लिए कोई शॉर्ट ट्रेड नहीं है, अगर स्क्रीन दिखाएगी तो उसको उस हिसाब से अप्रोच करेंगे।
ये है निफ्टी का अप्रोच। निफ्टी बैंक आज सुबह चर्चा में था, दिक्कत में है। कल कमाई के अड्डे में ये मेंशन था कि बैंक निफ्टी में पोजीशंस कैरी करने से बचें। खैर ये इस पॉकेट में लेकर लगातार कॉशन का अंडरटोन तो बना ही हुआ है हमारा। क्या अप्रोच आज फिर निफ्टी की एक्सपायरी, इनके कुछ दिग्गज वैसी हरकत में होंगे, क्या करना है निफ्टी बैंक में?
हाँ, निफ्टी बैंक के साथ प्रॉब्लम क्या है, अभी भी 10 और 20 डेमा जो है ना वो उससे थोड़ा सा अभी भी जूझ रहा है यहाँ पर।
हाँ
और फर्स्ट रेजिस्टेंस है आपकी 50,400 से 50,500, यहाँ पर 10 डेमा है, और उसके बाद 50,750 से 50,800, यहाँ पर 20 और 50 दो मूविंग एवरेजेस। तो बेसिकली तीन मूविंग एवरेजेस हैं निफ्टी में। जो आप इन तीनों मूविंग एवरेजेस के ऊपर हैं, एग्जैक्टली बैंक निफ्टी में उसका ऑपोजिट है, आप उसी तीन मूविंग एवरेजेस के नीचे हैं। ये फ़र्क है निफ्टी और बैंक निफ्टी में, और ये फ़र्क इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सपोर्ट मिलेगा 50,200 से 50,300, कल का लो है यहाँ पर, और ऑप्शन के हिसाब से बड़ा सपोर्ट है 49,900 टू 50,000, जो है आपका 100 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, जहाँ पर आपने कई बार सपोर्ट लिया पिछले 2 हफ्ते में। निफ्टी बैंक को स्ट्रिक्टली इंट्राडे ट्रेड करें आशीष। निफ्टी बैंक में कोई भी ट्रेड कैरी करना मतलब होगा लॉटरी, तो वो मैं सजेस्ट करूँगा कि ना करें आप, और इस रेंज के अंदर ट्रेड करें। अच्छा, टेंटेटिव लेवल्स बता रहा हूँ मैं, इसका मतलब ये नहीं कि लेवल आती कूद पड़े आप। 50,200 के आसपास बाय का अच्छा जोन है और 50,600 के आसपास सेल का अच्छा जोन है, लेकिन जो भी ट्रेड आप लें बाय या सेल, वो स्क्रीन देख कर लें। ऐसा नहीं है कि 50,200 आते ले लिया, 50,200 पे अगर दिख रहा है आपको कि सपोर्ट ले रहा है इंडेक्स, तब खरीदें वहाँ पर। सिमिलरली 50,600 आते, इसका मतलब ये नहीं कि बस सिस्टम में सेल ऑर्डर डाल दें। 50,600 पर अगर आपको दिखे कि नहीं, उसको नहीं क्रॉस कर पा रहे हैं हम, तो वहाँ पर सेल ट्रेड इनिशिएट होगी। तो स्क्रीन बेस्ड ट्रेडिंग है बैंक निफ्टी में, लेवल बेस्ड ट्रेडिंग है, मतलब ये विद इन this range, लेकिन थोड़ा सोच कर समझ कर उसके हिसाब से ट्वीट करें, उसके हिसाब से ट्रेड करें।
बिल्कुल ठीक। निफ्टी बैंक का आज हो गया मंगलवार के मंगल दिन का अप्रोच। cnbc awaaz का पैनल भी स्क्रीन पर रेडी हो रहा है, सबसे एक एक करके बातचीत करेंगे कुछ देर में, लेकिन पहले कुछ सर्टल हिंट्स वैसे मेरे पास हैं, मैं बताता हूं। पहले बिग स्टॉक्स का स्टिंग प्ले आउट करिएगा।
HCL take की चर्चा के टाइम आपने कहा था अपन बिग स्टॉक में डिस्कस करेंगे, zomato कहा था आगे डिस्कस करेंगे। मैं एज्यूम कर रहा हूँ सब बिग स्टॉक की कड़ी में आ गए होंगे।
हाँ, सब है बिग स्टॉक्स में।
अच्छा, क्या क्या ठीक बात।
zomato से स्टार्ट करेंगे पहले, ठीक है। पहले तो zomato का आप कल का चार्ट लेकर आइए। देखिए कल का जो zomato का चार्ट है ना, वो रिटेल के साथ एक बहुत बड़ा भद्दा मजाक है, फ्रैंकली बोल रहा हूँ मैं अपने वर्ड्स मिस नहीं करता हूँ यहाँ पर, क्योंकि क्या होता है, एक रिपोर्ट आती है, सब पॉजिटिव हो जाते हैं, उसके बाद स्टॉक डे लो पर बंद होता है और उसके बाद ये ब्लॉक डील आ जाती है। अब हो सकता है ये कोइंसिडेंस हो, और ना मैं किसी को कह रहा हूँ कि भाई आपने कुछ जानबूझ के गलत किया, लेकिन हुआ तो सही ना, जैसे रिटेल के साथ भद्दा मजाक। भाई जिसने 276 पे 280 पे कल खरीद लिया, आज उसको अगर स्क्रीन पर 250 दिख जाएगा एक ही दिन के अंदर, तो एक ही दिन में 10% तो चला गया ना। अब कहने को आप कह सकते हैं कि लॉन्ग टर्म का व्यू है, रखिए, बिल्कुल है, हो सकता है लॉन्ग टर्म में फिर भी पैसा बन जाए, हो सकता है 350 400 फिर भी दिखा दे zomato आपको, लेकिन एनीवे the point मैं जो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ वो ये है कि थोड़ा सा ऐसे मन ख़राब होता है। खैर ब्लॉक डील 2% की है, $556 मिलियन और फ्लोर प्राइस 251। अब देखते हैं कि खरीद कौन रहा है और विंडो में हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर तो ये डील अगर विंडो में नहीं हुई ना आशीष, तो स्टॉक में टॉप बन गया फिर कुछ टाइम के लिए, कुछ टाइम के लिए टॉप बन गया अगर विंडो में नहीं हुई। अगर विंडो में हो गई तो फिर स्टॉक भागेगा और फिर आपको कल का हाई भी क्रॉस कर सकता है, ये भी पॉसिबल है, क्योंकि अगर विंडो में हो जाती है तो मतलब लीकेज नहीं है और लोग खरीदने को तैयार है। तो ये हो गया एक का। वैसे कल रामदेव जी ने भी कहा था कि उन्होंने भी थोड़ा सा बुक किया है zomato में, तो बड़े बड़े इन्वेस्टर थोड़ा थोड़ा बुक कर रहे हैं, तो आपको थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। अब ये इन लेवल्स पर उतना अट्रैक्टिव नहीं रहा जितना 80, 90, 100 पे था जब हम पॉजिटिव हुए थे यहाँ पर। दूसरा, सिंस आपने HCL take की बात की है, HCL take मैं ग्रीन ले रहा हूँ, उसका रीज़न बताता हूँ मैं, क्योंकि अगर गैप डाउन हुआ तो उसके बाद सेल नहीं करना है आपको, और कंटिन्यूटी रहने की बात मॉर्गन स्टैनली कर रहा है, उन्होंने टारगेट भी अच्छे दिए हैं यहाँ पर। और जो जिनको बनाया गया CFO वो कौन है? शिव वालिया, जो 1998 से कंपनी के साथ है, तो कंटिन्यूटी ऐसा नहीं है ना कि बाहर से लाके किसी को बिठा दिया, और तो वो सारे के सारे फंक्शंस जानते हैं, तो इसके लिए ट्रांजिशन एकदम स्मूथ होगा, कोई मुझे लगता नहीं कि इसमें दिक्कत होगी। तो अगर सेंटीमेंट नेगेटिव की वजह से अगर स्टॉक नीचे गिरे तो मेरे ख्याल से इसमें आपको शायद बाइंग के मौके ही ढूंढने चाहिए। BPCL मैंने कल भी लिया था, BPCL मैं आज भी ले रहा हूँ। ऑयल मार्केटिंग कंपनीज में सबसे बेस्ट पोजीशन स्टॉक BPCL है। ऑब्वियसली फिर क्रूड नीचे आया, कल देखिए डे हाई पर बंद हुआ 3.5% ऊपर, 78 के नीचे। वैसे तो सभी अच्छा कर रहे हैं लेकिन BPCL best है। और रिफाइनिंग और मार्केटिंग मार्जिन दोनों अब इनके नॉर्मल हो रहे हैं। हाँ, सुपर नॉर्मल नहीं है लेकिन नॉर्मल हो रहे हैं दोनों के दोनों, तो ये एक अच्छा एनवायरनमेंट है यहाँ पर। और एक आज सुबह सुबह एक UBS की एक और रिपोर्ट आई है, वो वायर स्टॉक्स पर, उसमें पॉलीकैब मुझे अच्छा लगा। पॉलीकैब में उन्होंने 8550 का टारगेट दिया और 8550 स्टॉक इस समय 6600 पर है। इसके लिए उनका ये मानना है कि ये स्टॉक यहाँ से आपको अच्छे रिटर्न्स देगा और ट्रिगर्स काफ़ी हैं यहाँ पर। इसके लिए ये हमारे आज के हो गए बिग स्टॉक्स।
<clears throat> रखिए इन सारे स्टॉक्स रडार पे, आज के इंपॉर्टेंट स्टॉक्स हैं, इन पे आगे और डिस्कशन करेंगे। पर कोई zomato उस लार्ज ट्रेड के बीच, कोई पॉलीकैब वो बढ़िया थम्स अप वाली रिपोर्ट अग्रेसिव प्राइस टारगेट्स के बीच। कल भी ऑयल एंड गैस की सुबह चर्चा हुई थी, इस पॉकेट में बढ़िया आउट परफॉर्मेंस था। आज भी बीपीसीएल बिग स्टॉक्स की कड़ी में शुमार, और HCL take CFO का रेजिग्नेशन हो लेकिन गिरावट में बिकवाली करने का मन ना बनाइएगा। हो सकता है स्टॉक दिन के दौरान एक्चुअली रिकवर कर रहा हो क्योंकि ट्रांजिशन स्मूथ है।
ओके।
बढ़िया, हाँ।